हाई व्लकम बाग तो आर चानल रियाल्टी 360 डिग्री आयाम यूर कोस्ट जॉली आड़ दोस्तों M3M ग्रूप ने अपना कुछी ताइम पहले नोईडा में एक फॉस्ट एवर प्रॉजेक्ट लॉंच कर दिया है M3M दी कलिनन और उसके बाद अब वो एक और प्रॉजेक्ट अपना यहां पर लेकर आ गए है M3M दी कलिनन वो एक रेसिदेंशल प्रॉजेक्ट था प्लस उसमें हाई स्ट्रीट मॉल और एक शॉपिन मॉल भी था बट यह जो उनका नेक्स प्रॉजेक्ट है यह कंप्लीटली थमोर्शिय प्रॉजेक्ट है और इसका राम है M3M D-Line जो की नोईडा के सेक्टर 72 में लांच हुआ है कुछी ताइम पहले लांच हुआ था अभी इस वीडियो में मैं आपको इस प्रॉजेक्ट के बारे में सब कुछ डीटेल में बताने वाली हूँ क्या-क्या यहां पर रहने वाला है यहां की प्राइसिंग क्या रहने वाली है लोकेशन यह कैसी है प्लस अगर आप यहां पर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ऐसे फायदा या फिर कैसे आप बेसे बेस रिटर्न यहां पर ले पाएंगे वो सारी चीजे में अभी इस वीडियो में डिसक्स करोंगी सो सबसे पहले दर लाइन की लोकेशन को अगर हम जिसक्स करें तो इसकी एक्जाट लोकेशन रहेगी सेकर सेवेंटी तू नोएदा फोर साइड ओपन प्रॉपर्टी आपकी रहेगी सामने में रोड रहेगा दोनों तरफ लिंक रोड रहेंगे और बाट साइट का यहां पर एरिया रहेगा तो मैं लोकेशन के बारे में बता रहे थी को यह आपका में रोड पर सिचुएटेड है यहां से आपको अपको अच्छी मिल जाती है आसपास के सभी एरियास से यह काफी जादा अच्छे तरह से कनेक्टेड है प्लस नियवाए में काफी सारी यहां पर MNC इस भी है जैसे कि HCL, Oracle, etc. उसके अलावा इस लोकेशन का सबसे बड़ा एडवांटेज है कि यहां पर मेडिकल टूरिस्म नहीं अबाए है मिदांतर हॉस्पिटल, फोर्टेस हॉस्पिटल और उसके लावा कई सारे हॉस्पिटल यहां आसपास विदन वाकिंग डिस्टें इसकार प्रोपोस है, तो इन फूचर यहां पर कासे सारे हॉस्पिटल बिलकुर नजदीक रहने वाले हैं और वहां से आपको इस मॉल में काफी सारा फुटफॉल भी मिलेगा कई सब्सक्राइब के बात करूं तो यह नौर्थ इडिया कर नमबर वन बिल्डर है और इनकी एक्सपर्टीस जाओ पर कमेश्यल में ही है बिल्डर, प्रांसपरेंसी, सुपीर फ्रोलिजी, ताइमले दिलिवरी और अपने ट्रस्ट के लिए जाने साथे हैं यह 2010 से आक्टिव है और 2010 से अभी तक अराउंड 52 प्रोजेक्ट्स यह लांच कर चके हैं जिनमें की कमेश्यल है और रसिडेंशन गोनो तरिकी के प्रोजेक्ट्स है और इन में से 30 प्लस प्रोजेक्ट्स यह सकस्फुली डिलिवर कर चके हैं मेंली यह अभी गुकाव में प्रेजन है और लास्लियर से यह अभी अभी नोईडा में भी आचुके हैं अगर मैंने डिलिवर्ट अरिया की बात करूं तो एंप्रियम ग्रुप अराउंड 2 क्रोर स्कुर फीट का अरिया सकस्फुली डिलिवर कर चुके हैं प्लस इनका अभी 4 क्रोर स्कुर फीट अरिया अंडर कंस्ट्रक्शन स्टेज में हैं प्लस इसके अलावा एंप्रियम ग्रुप के पास 3,000 एकल का लैंड बैंक अभी भी बाकी है जिनमें वो फ्यूचर में डवलाप्मेंट्स करेंगे पूरा क्रोजेक्ट आपका 3.05 अकर का लैंड पाच में बन रहा है जिसमें 3.500 स्कुर फीट के एरिया में कम्प्ली आऽे के पैंड स्कुरिप्स रहें गे उसके अलाब रमेनिंग 5 लाक स्कुराइब के एरिया में रहेगा आपका completely retail retail के यहां पहले बात कर लेते हैं तो ground से 5th level तक यहां पर retail spaces रहेंगे जुसमें की 3rd level तक आपके completely retail spaces रहेंगी anchor spaces रहेंगे उसके अलाब फूर्थ फ्लोर पर यहां पर पूरा आपका F&B section रहेगा और kids zone रहेगा साथ साथ entertainment zone रहेगा फिफ्थ फ्लोर पर यहां पर एक clubhouse present रहेगा clubhouse exclusively sweets के लिए रहेगा उसके अलाब पूल एरिया रहेगा और landscape एरिया रहेगा प्लस उसके अलाब एक restaurant भी रहेगा जो की आपका retail का पार्थ रहेगा उसके अलाब सेवन फ्लोर ऑनवर्थ आपके sweets शुरू हो जाते हैं sweets में आपको अराउं चार sizes के options मिल जाते हैं एक फ्लोर पर आपके 27 sweets present रहेगे जुनें access करने के लिए आपके पास share lift के provision रहेगे retail के लिए आपके पास महापत दो entry and exit gates रहेगे plus sweets के लिए एक entry रहेगी pen sweets में 4 sizes हैं जुसमें 1205 square feet की हर फ्लोर पर एक unit रहेगी 980 square feet size के 3 units 890 square feet के size की 4 units and remaining 19 units 865 square feet के size की रहेगी facing या तो green area की रहेगी या main road की and PLC भी facing के according वेरी करेगी payment plan is 50 is to 25 is to 25 plus this is a 100% lease rent project this project is being designed equivalent to Taj and Oberoi hotels with best of the best services and facilities best hospitals are nearby where patients from all over the world will be coming MNCs like Genpac and Tech Mahindra are also nearby hence this is the best available investment opportunity for investors in Noida guys M3M Group का M3M Cullinan पहला प्रोजेक्ट था डोईडा में और वो इनका एक flagship project था उसके successful launch के बाद आप उन्होंने अपना दूसरा प्रोजेक्ट M3M line लेकर आए हैं M3M Cullinan को renowned company DPA ने डिसाइन किया था M3M line को भी डिसाइन कर रहेगे इसके अलावा अगर मैं स्वीट की बात करूँ तो इसके अलावा अगर मैं स्वीट की और बात करूँ तो यह आपको अपने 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 को डिसाइन करा सके और अपने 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 को डिसाइन करा सके So guys that was all about our today's project M3M DL line अपको यह प्रोजेक्ट कैसा लगा तो यह आला संदी comment box मैं आपके लिए थोड़ा से सम्मराइज कर देती हूँ तो लुकेश में बहुत ही जादा अच्छी है centrally located project है On road आपकी connectivity आपको यह पर मिल जाती है लुकेश का connectivity बहुत है बहुत है इसके अलावा आपको यहां पर रिटर्न्स काफी जादा अच्छी मिल जाते हैं अगर में मार्केट में और बिल्डर्स की बात करों तो यूजरी कमोशियल में आपको चार से पांच परसेंट का रिटर्न और इंवस्मेंट मिलता है वहीं M3M M3M Group आपको इस प्रोजेक्ट में minimum 7% का रिटर्न दे रहे हैं उसके साथ आपका जो अप्रिटर्न रहेगा उसका अप्रिशेशन अलग से रहेगा प्लस मैं अगर एरिया की भी बात करों तो आज पास में आराउंड आपको आपको यहां पर फूटफॉल मिल जाता है अरॉंड 4 lakhs फामलीज आपके बिदन 5 km के डेएस में यहां पर रहती है आपको यहां पर फूटफॉल भी काफी जादा अच्छा मिल जाता है साथ साथ मेडिकल टूरिजम ताइस और जो नियवाय मेदानता होस्पिटल फोटस होस्पिटल यह सबके सब आपके नियवाय रहेंगे तो जो बाहर से पेशेंट साइंगे और बाहर से जो फॉर्म से लोग आएंगे वो इन कि युचर में पर लाइन पो ही प्रेफो करेंगे बहने के लिए अब है आपर काफि सारे दिसकाउंट कर रहे हैं आपको नवरीन डिसकाउंट मिल जाएगा और यहां पर इंवेस्ट करने का प्लान कर रहे हैं तो आप अभी कॉल किजिए अभी आकर इस प्रोजेक को विजिट कीजिए अगर आप इस प्रोजeक्ट विजब करना चाहते हैं तह आप आप में उनमे ऊपर तियंगे नमर पे कल्ट कर सकते हैं वारे आप को अपर।कर ए सबस्थ करेंड झालाएब कर दो हैं सकते हैं कर दो हैं